वैसे तो लेपड को इस दुनिया के सबसे खतरनाक सिकारियों में से एक माना जाता है जो अपने देजरप्तार के कारण पलक जपकते ही अपने सिकार को मार डालता है लेकिन जैसे ही यहां पर यह तेंद्वा इस परक्यूपाइन का सिकार करने के लिए आगे बढ़ता है वह परक्यूपाइन अपने कांटों से कुद को बचाने लगता है तेंद्वा जितनी बार भी उसे पकड़ने जाता है वह अपने कांटों से उसे मजा चखा देता है और यह तेंद्वा बड़ा ही लाचार हो जाता है परक्यूपाइन अपने नुकीले कांटों से उसे घायल भी कर देता है फिर भी वह लेपर हार नहीं मानता और उसे पकड़ने की कोशिस में लगा रखता है सायद आज यह तेंद्वा इस परक्यूपाइन का सिकार करने के फोल मूड में था यह सिलसिला काफी देर तक ऐसे ही चलता रहता है और साम हो जाता है अब वह पर्ठीवपायन भी काफी ठक जाता है और आखिरका वह समय भी आजाता है जिसका उस 3D को काफी इन्तिजार था 3D किसी तरह उस पर्ठीवपायन को घायल करने में कामयाब हो जाता है इसके बाद भी वह खुद को बंचाने का काफी जदन करता है लेकिन उस तेंदवे के सामने उसकी एक नहीं चलती और अंत में वह उसका सिकार कर लेता है अब जाके इस तेंदवे को थोड़ी जैन आई होगी